आज बाबा साब के 127 जम जैनती को बड़े धुमधाम से मनाया गया और बहुत तादात के अंदर आपने देखा कि यहां जनता का वाल था दो तारी को जो एट्रोशिटी मामले में जब भारत बंद था उसके संदर में आज भाउस तादात के अंदर भीड थी और उसी भीड के साथ में कुछ हमारे साथी जो थे उन्हों ने आज जेल भरो अहंदोलन भी किया था और जेल में भी गए थे और हमारे बीच में डिसी कि आज से हमने देश में ये शुरुवाथ की है कि यह पूरे देश के अंदर जेल वह रोवां दोलन कि शुरुवाथ हुई है और इसके पीछे उनको रात को दविस दे करके पुलिस जो है नाजाज बंद कर रही जो पंदरा युवा हमारे सईध हुए हैं एक उसे आंदोलन के अंदर उनको कोई रियाथ नहीं मिल ली है और बड़ा दुरभाग्य है इस देश का कि इस देश की मीडिया ने आज तक उन मरतकों की जो 15 बच्चे सहीद हुए हैं आज तक उनकी फोटो और उनकी पैचान भी किसी मीडिया ने अभी तक नहीं दरसा ही है तो देश की सरकार के खिलाप और ये अपील करने के लिए कि जो दो तारिक के आंदोलन के बाद जो धर पकड़ हो रखी है जो जूटे केज बनाय जा रहे हैं निर्दोसों को जेल में ठूसा जा रहा है दभीस के नाम पर महिलाओं को राज को प्रेसान किया जा रहा है उनको बंद करें और हमने ऐह अल्टिमेटम दिया था कि 14 अप्रैल से पहले पहले अगर भारत सरकार नहा जागी तो हम 14 अप्रैल के दिन यहांपर हजारों की संग्या में जो है जेम भरो आंधोलन की स्रुवात करेंगे और वो सुरुवात हमने आज यहां पर की हैं थाने में जाकर के हमने गिरफतारियां दिये हैं हजारों की संक्या में हमारे साथ से और आज के इस गिरफतारी की सबसे बड़ी विसेशत्णा यह है कि दैसे के मुस्लिम संगटनों के बहुत सारे परतिनीती हमारे साथ थे और सब ने एक साथ मिलकर के गिरफतारी थी यह जेल जाने का कोई दुख नहीं है चुकि इसलिए दुख नहीं है कि यह सुरुआत आज जो हुई है यह सुरुआत बहुत पहले हो जानी चाहिए थी और जो समाज दबावा समाज जो बहुत हजारों वरसों से दबावा पढ़ाता जो खड़ा नहीं हो रहा था वो उठकर के खड़ा हुआ है और अब यह अंदोलन रुकेगा नहीं इस देश के अंदर 2019 में यह जो मनवादी सरकार है इसको उखाड फैंके का पहुचन समाज और इसमें तेरे तेरे करके जो ओबीसी के साथ ही और माइनोर्टी के साथ ही धार्मी कल्प संक्यक जो हमारे साथ आ रहे है यह हमारे लिए बहुत ही अच्छा संक्यत है और इस संक्यत के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमें कोई दुख नहीं इस बात का